Hi and welcome to my channel ARK The Flavours of Life. आज मैं आपको अपने गार्डन के किसी प्लांट से नहीं, बल्कि अपने घर के बाहर होने वाली हलचल को दिखाने जा रही हूँ। जैसे ही मैं अपने वर्क प्लेस से लौटी तो मुझे इस तरह का कुछ सीन दिखाई दिया। बहुत सारे मज़दूर हमारे घर के बाहर काम पर लगे हुए थे और मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। काम तो होना ही था, लेकिन बिना इन्फॉर्मेशन के जब ये लोग आ जाते हैं और शाम को जब देखा तो सारे गमले मेरे एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो चुके थे। और इन मज़दूरों को जो काम दिया गया था, ये जो पुरानी विंडोज़ है, इनके चारों ओर जो सीमेंट का जो बना हुआ है एरिया, उसको तोड़ना था, क्योंकि इन्होंने कई जगह पर ये टीन के शेड लगा दिए थे, क्योंकि कुछ पुराना बिल्डिंग होने की वजह से ये सारी कुछ जगह में टूट गई थी, तो इन लोगों ने सबके यहाँ पर ये टीन के शेड लगा दिए थे, जिसकी वजह से बीच में कबूतरों ने घर बनाना शुरू कर दिया था। और कबूतरों से जब सब परेशान हो गए तो सबने कंप्लेन की, तो ये लोग हर जगह हर ब्लॉक में आ गए और हमारे ब्लॉक की बारी न होते हुए भी पहले हमारा टर्न आ गया और उन्होंने देखे कई सारे मेरे गमले तोड़ दिए। अपनी मर्ज़ी से जहाँ जो गमला उनको जगह मिली वहाँ उन्होंने उसको शिफ्ट कर दिया। और जब मैं वापस आई तो लगभग मेरी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि मैं होती तो मैं खुद अपने हिसाब से इनको समेटती, अपने हिसाब से रखती, लेकिन जब मैं नहीं थी और इन्होंने जैसे मर्जी जहाँ मर्जी जो रखना चाहा वो रख दिया। तो इतना दुख होता है जब आप एक प्लांट पेरेंट होते हैं और आप उन पौधों को बहुत ही प्यार से सहेजते हैं और कोई उनकी इस तरह से बेकदरी कर दे तो बहुत दुख होता है। चलिए, ये तो गुलदाउदी थी, ये तो जाने वाली थी, फूल इसने दे दिए थे, लेकिन कई सारे फूल जो अभी खिलने बाकी थे, कुछ खिल गए, किसी की टहनी टूट गई, कोई गमला टूट गया, तो मैं बता नहीं सकती मेरा कितना नुकसान हुआ। ये देखिए, इतना सारा मलबा ये यहाँ पर पड़ा हुआ है और इसी मलबे के ऊपर इन्होंने ये सारे मेरे जो फ्लावरिंग प्लांट्स थे वो रख दिए और कुछ तो किसी की टहनी टूटी हुई है, कुछ कुछ ये एलाइसम तो बच गया, ये आपका कैलेंडुला भी बच गया, लेकिन ये जरबेरा का एक फूल टूट गया। अब इनको कुछ कह भी नहीं सकते क्योंकि ये कहते हैं कि बाबूजी हमें तो ऊपर से ऑर्डर मिला कि ये करिए तो हम कर रहे हैं। अब समझ नहीं आता कि हम किसको दोष दें। अगर ये पहले से बता देते तो मैं अपने हिसाब से हटा देती, पर देखिए फिर भी कितना मेरा नुकसान हुआ है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, धूल की तो बात ही नहीं है, अंदर बाहर चारों तरफ धूल ही धूल है। ये देखिए, मेरा सत्रह अठारह साल का ये बोनसाई था, ये भी इन्होंने तोड़ दिया, इसका गमला भी इन्होंने जो था वो तोड़ दिया है। कितना सारा इसमें देखिए धूल हो रखा है, फूल सारे धूल से भर गए हैं और चारों तरफ रेत और बजरी ही बजरी दिखाई दे रही है। मॉन्स्टेरा की कई सारी पत्तियां टूट गई हैं, धूल से लबरेज हैं, कुछ फूल तो खिले हैं लेकिन वो भी धूल से भरे हुए हैं। अब आगे देखिए, साल्विया का हाल भी बहुत ही बुरा है, बहुत सारी टहनियाँ फूल इसके टूट गए हैं। लाइट पर्पल कलर का साल्विया था, बहुत सुंदर ब्लूम हो रहा था और एक दिन पहले ही मैंने सोचा कितना सुंदर लग रहा है और पता नहीं क्या हुआ, मेरी ही नज़र लग गई कि क्या हुआ। ये देखिए, कैलेंडुला भी यहाँ से ये एक टूट के मुड़ गया है।
तो कुछ पौधों का तो थोड़ा सा हाल ठीक है, लेकिन कुछ पौधों का हाल बहुत ही बुरा है। ये देखिए एलाइसम है, एक तरफ़ का तो दब गया है और एक तरफ़ का थोड़ा सा ठीक है। ये देखिए बीच में ये जो जगह थी, यहाँ पर बहुत सारे कबूतर जो है वो अंडे देते थे, उन्होंने घर बना दिया था, जिसकी वजह से लोगों की कंप्लेन आई और उन्होंने इनको तोड़ना शुरू कर दिया और जिसका शिकार मेरे पौधे हो गए। अब देखिए दो दिन बाद इन्होंने थोड़ा सा एक तरफ़ का पोर्शन रिपेयर कर दिया है। उम्मीद करती हूँ कि जल्दी ही यहाँ से काम करके जाएँ और हमें यहाँ पर साफ़ करके मेरे पौधों को थोड़ा सा फिर से दोबारा से रखने की जगह मिल जाए। अभी तो सब कुछ पूरा का पूरा मैसी हो रखा है, क्या चीज़ कहाँ है कुछ पता नहीं चल रहा। पानी भी मैं उनको बड़ी मुश्किल से ही दे पाई हूँ। ये देखिए गमले टूटे हुए हैं, फूलों की हालत बिल्कुल बेकार है। अगली वीडियो जो मैंने फ्लावरिंग प्लांट पे बनानी थी वो मेरे पास बनाने के लिए नहीं थी, तो मेरे पास जो भी ये मुझे दिखाई दिया वही का मैंने, उसी का मैंने वीडियो बना दिया। जो प्लांट्स उन्होंने पीछे की साइड रख दिए, जैसे ये कुछ फ्लावरिंग प्लांट हैं, ये तो तब भी बच गए, लेकिन जो आगे की तरफ है उनका तो हाल बहुत ही बुरा है। वो तो मैं आपको, उसके तो मैंने वीडियो बनाया ही नहीं, वो तो मैं आपको दिखा भी नहीं सकती। इतने गंदे और उनकी टहनियाँ इतनी सारी टूट गई हैं कि उनकी हालत बिल्कुल ही ख़राब हो गई है। देखिए आप कहाँ से क्या मैं आपको दिखाऊं, हर तरफ जो है मेरी हैंगिंग बास्केट तो इतनी बेकार हो गई हैं कि दोबारा से उनको फिर से रिपोर्ट करना पड़ेगा पौधों को। ये देखिए ये मेरा बोनसाई टूटा हुआ और ये फोलिएज प्लांट है, इनमें तो डस्ट ही डस्ट भर गई है। कई दिन बाद पोंछने पर ये डस्ट इनसे जाएगी और तब ये थोड़ा सा देखने लायक ठीक बन पाएंगे। अब ये इसको करते हुए चार दिन हो गए हैं। एक तरफ का इन्होंने लगभग थोड़ा बहुत कंप्लीट कर लिया है, यहाँ इनको अब तोड़ना बाकी है ऊपर वाला। अब यहाँ पर ये फिर दोबारा से पूरा मचान बना करके करेंगे। दूसरी साइड पर ये आ गए हैं और अब इन्होंने ये पीछे की तरफ जहाँ मेरे प्लांट्स रखे हैं वहीं पर इन्होंने ये मचान बना दिया है। खैर कोई नहीं, बनना बिखरना और फिर संवरना, यही दुनिया की रीत है। फिर से पौधे लगाएंगे और फिर अपनी बगिया को संवारेंगे। Thanks for watching.